So hey guys welcome to the channel we back और गाइस आज आपको इस वीडियो में मैं जस्ट शो करने वाला हूं enigma week के बारे में बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं ड्रैगन वीक अभी स्टार्ट है pokemon go के अंदर। आई होप आपका बहुत बहुत अच्छा गया होगा ड्रैगन वीक अभी तक का। कुछ ही समय बाकी है ड्रैगन वीक में उसको एंड होने में, और उसके जस्ट बाद आ जाएगा, यानी कि एट्थ अगस्त को आ जाएगा हमारा enigma week. जस्ट वही का सब कुछ शो करूंगा इस वीडियो में। और साथ ही साथ फ्रेंड्स एक जो टिप्स होगी मेरी तरफ से वो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगी। So let's start this video. So firstly again मैं आपको ये बता दूं कि आप सभी जानते हैं कि अभी ड्रैगन वीक स्टार्ट है तो वो एंड होगा अगस्त एट्थ को, और अगस्त एट्थ को जैसे ही वो एंड होगा तो हमारा enigma week भी स्टार्ट हो जाएगा उसी समय पर। तो अब बात करते हैं और इस वीडियो को डिवाइड करते हैं टू पार्ट्स में। फर्स्टली हम डिवाइड करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं ड्रैगन वीक के बारे में। तो ड्रैगन वीक में आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर जो पोकेमॉन स्पॉन हुए थे, गिबल, साथ ही साथ ड्रेटनी, बैगॉन, ट्रैपिंच, स्वाबलू, एग्जीक्यूटर और भी बहुत सारे पोकेमॉन्स। तो ये वीक तो मेरा पर्सनली, मुझे बहुत पर्सनली अच्छा लगा। नेक्स्ट हमारी यहाँ पर बात आ जाती है फ्रेंड्स, क्या हमें सीखना चाहिए, क्या हमें लर्न करना चाहिए ड्रैगन वीक से enigma week के लिए। तो वहां पर बात आ जाती है कि enigma week में क्या स्पेशल आने वाला है आप सभी के लिए, जिसके लिए आप हाइप रह सकते हैं। तो फर्स्टली यहाँ पर बात आती है enigma week की, वाइल्ड में कौन से पोकेमॉन मिलेंगे। वाइल्ड में मैं आपको बता दूं, ना तो आपको बैगॉन जैसे पोकेमॉन्स देखने को मिलेंगे, ना ही आपको ड्रेटनी जैसे पोकेमॉन्स देखने को मिलेंगे, ना ही आपको डायनो मिलेगा, ना ही आपको गिबल जैसे पोकेमॉन्स देखने को मिलेंगे। पावर की बात कर रहा हूँ मैं नॉर्मली। यहाँ पर हमें क्या शो मिले, मिलेगा, Clefairy, Jigglypuff, Staryu, Lunatone, Solrock, Baltoy, Bronzor and new Pokemon जो आएगा वो है इलगिम। यही पोकेमॉन्स आपको वाइल्ड में स्पॉन होंगे और भी एक आध कुछ अदर पोकेमॉन्स आपके स्पॉन हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात आ जाती है हमारी कि शाइनीज कौन से अवेलेबल हैं। तो शाइनी मैं आपको बता दूं ऑलमोस्ट सभी शाइनी अवेलेबल हैं, इलगिम के अलावा कोई भी, सभी शाइनी पोकेमॉन्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे। यानी क्लेफेरी भी आपको वाइल्ड में शाइनी मिल सकती है, जिगलीपफ भी, स्टायू नया शाइनी आ रहा है, रिलीज हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर बात आ जाती है हमारी ल्यूनेटॉन की, जो पहले से शाइनी अवेलेबल है, सॉलरॉक भी है, बाल्टॉय भी अभी जस्ट रिलीज हुआ था फेस्ट से पहले, ब्रॉन्जर है जो बहुत से लोगों को, बहुत से लोग हाइप रहते हैं ब्रॉन्जर के लिए। अब हम बात करते हैं यहाँ पर जिस चीज़ को लेकर मैं बहुत बहुत हाइप था, लेकिन अब उतना नहीं हूँ। लेकिन बात यहाँ पर आ जाती है हमारी रीड्स की। रीड्स इट मीन्स फ्रेंड्स, यहाँ पर रीड्स में आपको क्या मिलेगा, only Claydol without shiny, Bronzong without shiny and Elgyem, जो कि मेरे हिसाब से वेस्ट है, आपको उसकी रेड्स नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो वाइल्ड में भी आपको मिल ही जाएगा।
बात आती है हमारी यहाँ पर डिओक्सी, जो मेन फोकस होगा इस इवेंट का वो होगा यानी कि deoxy shiny के ऊपर। शाइनी आप सभी जानते हैं, deoxy shiny अभी तक अवेलेबल, अवेलेबल नहीं था, लेकिन अब शाइनी रिलीज हो चुका है। Deoxy normal only, Deoxy attack, Deoxy defence, Deoxy speed, तीनों ही अभी शाइनी रिलीज नहीं होंगे, ना ही रेड्स में आएंगे। ओनली shiny deoxy normal ही रेड्स में आएगा। वो एक थोड़ी डिसपॉइंट वाली बात है, लेकिन फिर भी मैं बहुत खुश हूँ कि deoxy shiny आ रहा है, तो उसके लिए एक थोड़ी हाइप वाली बात रहती है। और एक और स्पेशल बात है जो वीडियो के एंड में आपको शो करता हूँ मैं यहाँ पर। अब बात आ जाती है हमारी कि न्यू शाइनीज कौन से आ रहे हैं। न्यू शाइनीज यहाँ पर आ रहे हैं friends, staryu, it means Starmie भी शाइनी न्यू हो गया। deoxy नॉर्मल जो फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम आ रहा है pokemon go के अंदर शाइनी वेरिएंट में, and shiny unown. Yes friends, shiny unown आपको मिलेंगे रेड्स में, यानी कि आप उन्हें गेट कर सकते हैं शाइनी वेरिएंट में। पर्सनली मैं कहूँ तो उनके लिए मैं इतना नहीं रहूँगा, मेरा रेड पास वेस्ट नहीं करूँगा, मैं deoxy पे ज़्यादा ट्राई करूँगा कि उसको ज़्यादा शाइनी गेट करने की कोशिश करूँ, लेकिन रेड्स में भी ट्राई करेंगे कुछ रेड्स कर सकें अनोन की भी। लेकिन यहाँ पर अनोन आपको जस्ट मिल जाएंगे, unown O, unown T, unown A और भी कुछ अनोन्स हैं जो आपको रेड्स में मिल जाएंगे और शाइनी भी अवेलेबल होंगे। और इसके बाद enigma week के बाद वो अनोन शाइनी नहीं रहेंगे, यानी कि वो शाइनी हट जाएंगे। और उस कुछ टाइम बाद pokemon go ने नॉर्मली कहा भी है, कुछ टाइम बाद फिर से वो किसी थ्रू आपको अनोन्स प्रोवाइड कराएंगे। इसी वीक के लिए अनोन्स रहेंगे, तो अगर आपके पास रेड्स पास हो तो ट्राई ज़रूर करना। अब हमारी बात आ जाती है यहाँ पर टिप्स की, जो फर्स्टली रहेगी इस वीक के लिए। तो आप सभी जानते हैं कि पहले हम हाइप किस चीज़ को लेकर थे। फर्स्टली हम हाइप थे यहाँ पर deoxy के फोर फॉर्म्स को लेकर, जो कि अब नहीं आएंगी, नॉर्मल फॉर्म ही आएगी शाइनी वेरिएंट में। नेक्स्ट था हमारा कि, अ, नॉर्मली जो हमें मिलेगा यहाँ पर कुछ और स्पेशल मिल सकता है, वो अभी तक फिक्स नहीं है कि क्या आपको टाइम रिसर्च इसमें भी मिलेगी, उसके बारे में मैं कुछ कंफर्म आपको नहीं बता सकता हूं, लेकिन मिलेगी भी तो उसमें मुझे नहीं लगता कुछ खास आपको मिलने वाला है। सो जस्ट फ्रेंड, अब हमारी बात आ जाती है कि हमें क्या लर्न करना चाहिए ड्रैगन वीक से enigma week के लिए। तो वहां पर हमारी फर्स्ट बात आती है कि हमने पहले से कुछ रेड पास बाय कर रखे हैं, अ, रेक्वाजा के लिए, और पर्सनली मैंने भी बाय किए हैं और आपने भी बाय किए हैं कुछ प्रीमियम या फिर कहूँ तो रिमोट रेड पासेस जो आपके पास अभी भी अवेलेबल होंगे। अब बात आती है यहाँ पर कि अगर आपको शाइनी रेक्वाजा मिल चुका है या फिर कोई अच्छी आईवी का भी रेक्वाजा मिल चुका है, तो आपको अब रेड पास जो आपको फ्री मिलता है उसी से आप रेक्वाजा की रेड करें। नॉर्मली आप रेक्वाजा के अब जो रेड्स करें उनमें आप कुछ रिमोट, अ, कुछ भी रेड पास आप सेव कर सकते हैं जिनका यूज़ आप करेंगे नॉर्मली enigma week के लिए। उस समय आपको कोई भी रेड पास बाय करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मेरे हिसाब से, क्योंकि आपको, अ, नॉर्मली deoxy नॉर्मल ही आपको मिलेगा। पहले अगर चारों ही फॉर्म मिलती तो मैं जब पर्सनली कहता कि आप बाय करें, अगर आपसे हो सकता है तो बाय कर सकते थे, लेकिन अब ज़रूरत नहीं है।
नॉर्मली सेवन डेज़ का सेवन रेड पास आपको फ्री मिलेंगे। जस्ट आपने कुछ पहले से रेड पास, अगर आपने सेवन रेड पास पहले से बचा रखे हैं या फिर कहूँ तो टेन रेड पास, तो आप नॉर्मली आप fifteen to twenty raid battles deoxy की भी कर सकते हैं, जो आपको नॉर्मली शाइनी भी मिल सकता है ईजिली। तो अगर आपने बाय कर रखे हैं तो उनको आप सेव कर लेना, ज़्यादा वेस्ट मत करना रेक्वाजा के ऊपर। अब बात आ जाती है यहाँ पर इंक्यूबेटर को लेकर। आप सभी जानते हैं कि हमने बहुत से लोगों ने, बहुत से pokemon go प्लेयर्स ने डायनो के लिए, शाइनी डायनो के लिए बहुत से इंक्यूबेटर बाय किए एग हैच करने के लिए। लेकिन अगर आपके पास इंक्यूबेटर वो अभी भी हैं तो आप जल्द से जल्द उनका यूज़ करें, क्योंकि मे भी चांसेस हो सकता है कि आपको डायनो मिल सकता है शाइनी सेवन किलोमीटर एग के थ्रू। लेकिन अगर आप उनका यूज़ ये सोच रहे होंगे कि मैं उनका यूज़ अब enigma week में करूँगा, तो आप भूल जाएं। enigma week में कोई भी ऐसा कुछ खास पोकेमॉन आपको एग्स में नहीं मिलेगा। सेवन किलोमीटर एग में भी आपको इतने स्पेशल पोकेमॉन नहीं मिलेंगे। तो मैं यही कहूँगा आपको कि नॉर्मली अगर आपके पास अभी हैं तो आप उनका जल्दी से जल्दी यूज़ कर लें, और ज़्यादा ध्यान आपको enigma week में किस पर देना है, ओनली रेड्स में देना है और वाइल्ड में जो पोकेमॉन्स मिल रहे हैं उन पर। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, और बताना ज़रूर कि आप किस चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा हाइप हैं enigma week में और आपका ड्रैगन वीक कैसा गया, जरूर शेयर करना। तो मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो कैसी लगी जरूर बताना कमेंट बॉक्स में, मैं भी शेयर भी करना। मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।